Hello friends, welcome to Knowledge Hub. दोस्तों, आज हम जानेंगे आँखों के रोगों के घरेलू उपचार के बारे में। तो शुरू करते हैं। विटामिन ए की कमी से नेत्र ज्योति कमज़ोर होते होते व्यक्ति अंधा भी हो सकता है। गाजर विटामिन ए का भंडार है। लंबे समय तक गाजर और पालक का एक गिलास रस पीते रहने से चश्मा भी हट सकता है। पालक और गाजर प्रत्येक का रस समान मात्रा में मिलाकर नित्य दो बार अवश्य पिएं। एक गिलास पानी में एक नींबू निचोड़कर प्रातः भूखे पेट हमेशा पीते रहें, इससे नेत्र ज्योति ठीक रहती है। त्रिफला का आधा चम्मच चूर्ण रात को सोते समय शहद के साथ सेवन करें, इससे आंखों की बहुत सी बीमारियां दूर हो जाती है। आंवले के सेवन से आंखों की दृष्टि बढ़ती है। आंवले का मुरब्बा नित्य खाएं। पाव भर पानी में छः ग्राम सूखा आंवला रात को भिगो दें। प्रातः इस पानी को छान कर आंखों को धोएं। इससे आंखों के सब रोग दूर होते हैं और दृष्टि बढ़ती है। काली मिर्च के चूर्ण को नियमित रूप से मक्खन के साथ सेवन करने से आंखों की ज्योति बढ़ती है तथा पलकों की सूजन दूर होती है। जब आंखों में थकान महसूस हो तो आंखों को आराम पहुंचाने के लिए खीरे के टुकड़ों को 10 मिनट तक अपनी पलकों पर रखें। आंखों पर ठंडे पानी के छींटे मारें, इससे थकान आसानी से दूर हो जाएगी। आंखों में लाली या सूजन में बथुए का साग खाने से काफ़ी आराम मिलता है। बथुए का साग आंखों की ज्योति को तेज़ बनाता है। आंखों की ज्योति बढ़ाने के लिए गाय का ताज़ा घी और मिश्री, इन दोनों को मिलाकर नित्य तीन महीने तक सेवन करें, इससे आंखों की ज्योति बढ़ेगी। घी खाना भी आंखों के लिए बहुत ही गुणकारी होता है। भोजन के बाद एक चम्मच सौंफ खाने से पाचन और नेत्र ज्योति बढ़ती है तथा पेशाब खुलकर आता है। सौंफ पीस लें। रात को सोते समय आधा चम्मच सौंफ, एक चम्मच शक्कर मिलाकर दूध से फेंकी लें, इससे नेत्र ज्योति बढ़ेगी। Okay friends, thanks for watching this video.